क्या आपको भी बहुत समय से हेयर फॉल हो रहा है? बाल जड़ से निकल कर आ रहे हैं, रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, कंघी में भर भर कर बाल आ रहे हैं, आपको गंजापन भी हो रहा है, आपके बाल बहुत पतले हो गए हैं, तो आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आए हैं जिससे आपके सर पर नए बाल आने शुरू हो जाएँगे और आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी और सबसे बड़ी बात आपके बालों का गिरना बहुत कम हो जाएगा और इसे बनाना और लगाना बहुत ही आसान है, इससे आपके hair growth में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। तो चलिए remedy.
Hello my dear YouTube family, कैसे हो आप सब? I hope you doing very well. तो फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत अच्छी रेमेडी लेके आए हैं जिससे आपके बाल गिरने पूरी तरीके से कम हो जाएँगे और बालों का रीग्रोथ भी होगा। तो रेमेडी स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप बगल में जो बेल आइकन उसको प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फिर रेमेडी देखते हैं।
आज की रेमेडी का फर्स्ट इंग्रेडिएंट है मेथी, जिसे flaxseed भी कहते हैं। flaxseed यानी कि मेथी के बीजों में निकोटिनिक एसिड होता है जो कि हमारे बालों के ग्रोथ को प्रमोट करता है और बहुत ही ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है इसमें। मेथी के बीज में पोटेशियम, आयरन, विटामिन सी और साथ साथ इसमें जो प्रोटीन होता है वो हमारे बालों की जड़ों को बहुत ज़्यादा मजबूत बना देता है। और ये हमारे किचन में ईजिली अवेलेबल होता है। अगर किचन में नहीं है तो आप किसी भी शॉप से बाहर परचून की दुकान से इसको ले सकते हैं, इसे आप आसानी से दुकान पे ले सकते हैं। तो इसमें मैंने टू टेबल स्पून लिया है इसका। और इसी के साथ सेकेंड इंग्रेडिएंट हम लेंगे जिसे हम rice कहते हैं और इसे चावल भी बोलते हैं हिंदी में। तो ये आपके घर में होता है, कोई सा भी rice हो, टूटा फूटा जैसा भी rice हो, वाइट rice होना चाहिए। इसका भी हम टू टेबल स्पून लेंगे। अब जो Yao Women होती हैं उनके hair जो होते हैं वो बुढ़ापे तक बढ़ते हैं और आपके hair भी बुढ़ापे तक बढ़ सकते हैं अगर आप इसका रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं। तो चावल इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है बालों के लिए।
rice यानी कि चावल जो कि आपके बालों को लंबा, स्ट्रॉन्गर और थिकर बनाने वाला है। तो दो बड़े चम्मच मैंने चावल के ले लिए हैं जो आपके घर के आसपास ग्रोसरी स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। आप
चावल के बारे में आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि चावल में इतने सारे विटामिन्स और मिनरल्स का भंडार है चावल, जो कि खाने पर आपके शरीर को सशक्त बनाता है और बालों को सॉफ्ट और स्ट्रॉन्गर कर देता है। आप विश्वास नहीं कर पाएँगे कि चावल कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है आपके बालों के लिए, कितना ज़्यादा सॉफ्ट, सिल्की और शाइनी बना देगा आपके बालों का, इतना ज़्यादा कारगर है। तो इसमें वन कप हम इसमें पानी डालेंगे और इसको भिगा के ओवरनाइट इसको हम रख देंगे। इसको ओवरनाइट भिगा के रखने से आपकी ये जो आपने इसमें चावल जो भिगा के रखा है और जो flaxseed भिगा के रखा है वो फूल जाएँगे ओवरनाइट। और इसका पानी हमें चाहिए तो पानी का यूज़ करना है, तो बस इसको भिगा के हम इसको ढक के ओवरनाइट ऐसे छोड़ देंगे हम और उसके बाद मॉर्निंग में इसके पानी का यूज़ करेंगे हम। आपके बालों में करंटली जिस भी रेट से बाल बढ़ रहे हों, इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद आपके बाल उससे कहीं ज़्यादा Faster hair growth होंगे आपके बाल। तो बस इसे मैंने ओवरनाइट सोक करके रखता था, रखा है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे चला के इसको किसी भी स्प्रे बॉटल में ले लीजिए आप। स्प्रे बॉटल से क्या होगा कि उससे आपके पूरे बालों में अप्लाई करने में ज़्यादा इजी होगा। अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप कॉटन बॉल की हेल्प भी ले सकते हैं, लेकिन अगर स्प्रे बॉटल है तो आप उसकी हेल्प ज़रूर लीजिए। स्प्रे बॉटल किसी भी बाहर शॉप पे बीस से पच्चीस रुपये में आ जाता है, तो आप कोई सा भी स्प्रे बॉटल लीजिए और उसको लेके पूरे बाल में स्प्रे करिए। तो बस इसको छान के इसके पानी को स्प्रे बॉटल में ले लीजिए और उसके बाद आप अपने हेयर को वॉश करने से पहले, जब भी आपको हेयर वॉश करना हो उसके लगभग दो घंटे पहले आप इसको अपने बाल पर अप्लाई करिए। बस इसको स्प्रे बॉटल की हेल्प से, और बहुत ज़्यादा इसको मसाज करने की ज़रूरत नहीं है, फिंगर टिप की हेल्प से हल्का मसाज देते हुए जाना है और इसको बालों की जड़ों में लगाना है और पूरे बालों में लेंथ में भी अप्लाई करेंगे हम, पूरे बालों में अप्लाई करेंगे। ये इतना ज़्यादा कारगर होने वाला है आपके बालों के लिए। बालों के गिरने के सिर्फ दो ही कारण हो सकते हैं, पहला स्कैल्प का अपर्याप्त पीएच संतुलन और दूसरा अपर्याप्त तेल। तो अगर आप मछली या नॉनवेज खाने में कंफर्टेबल हो तो आप ओमेगा थ्री के कैप्सूल डेली एक कैप्सूल आप खाइए, आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। और अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हो तो उसकी जगह आप करी का पत्ता आप जानते हो ना, तो करी पत्ता जो भी आपके किचन में अवेलेबल होता है, नहीं होता है तो आपके गार्डन में होता है, आप उसको लाइए और उसको उसके पत्ते को बस एक पत्ते को या दो पत्ते को डेली खाइए। आपको उसका जूस लेना है करी पत्ते का, उसको दांतों से दबा के खाइए और उसको डेली खाइए, आपको फ़र्क साफ दिखने लगेगा कि कितना ज़्यादा कारगर है आपके बालों के लिए। और इस रेमेडी को कम से कम जो मैंने अब भी अप्लाई कर रही हूँ अपने बालों में, इसे लेंथ में भी अप्लाई कर रही हूँ मैं, पूरे बालों की लेंथ में भी और इसे जड़ में मैंने पूरे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। और इसको मैं बालों में लगा के इसको जुड़ा बना के लगभग दो घंटे तक बालों में रखूँगी और इसके बाद किसी भी नॉर्मल वाटर से बालों को वॉश कर लूँगी माइल्ड shampoo के साथ। तो बस चलते हैं, हेयर वॉश करके आपसे मिलते हैं और दो घंटे रखूँगी मैं इसे और उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए आप। इसको यूज़ करने के बाद आपके बाल भी सॉफ्ट, सिल्की और शाइनी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट करके बताइए। वीडियो अगर थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। और हाँ, बगल में जो बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले अगली वीडियो का नोटिफिकेशन।